हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं सुनील gstinspector स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Dhawan study point के अंदर। SSC CGL 2023 tier first आपका जो यहाँ पर अभी लगभग चल ही रहा है और अभी आपका समाप्त होने वाला भी है। तो अब आपको यहाँ पर जिनका भी एग्जाम हो गया है या फिर होने वाला है, उन सभी को ये बात ध्यान रखनी है कि अब हमारे पास में जो ये टाइम बचेगा बीच में Mains और अब जो आपका यहाँ पर प्री है, ठीक है, होने के बाद में, तो इस टाइम में हमें क्या-क्या बातों का ध्यान रखना है, क्योंकि 2022 CGL Mains मुझे अभी तक याद है, उसी के थ्रू मेरा सिलेक्शन हुआ है gstinspector पर। और उस एग्ज़ाम के अंदर बहुत सारे स्टूडेंट को दिक्कत आई थी। मेरे काफ़ी सारे दोस्त ऐसे भी हैं, दो तीन दोस्त तो मेरे ऐसे हैं जिनको मैं पर्सनली जानता हूँ, उनके मार्क्स 300 प्लस थे, ठीक है, एक के तो 315 नंबर थे और उसका सिलेक्शन श्योर था, कोई ना कोई पोस्ट, अच्छी पोस्ट को आराम से मिल जाती है यहाँ पर। लेकिन दिक्कत क्या हुई कि कुछ स्टूडेंट तो यहाँ पर कंप्यूटर के अंदर मिनिमम मार्क्स भी नहीं ले पाए और कुछ स्टूडेंट ऐसे थे, ठीक है, जो सब में अच्छे मार्क्स थे लेकिन वो टाइपिंग के अंदर रह गए। तो इन सभी बातों का आपको ध्यान में रखना है। और देखो, सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि इसका जो पैटर्न है वो किस प्रकार का है और आपको क्या-क्या बातों का ध्यान रखना है, ठीक है, क्योंकि समय निकल जाने के बाद यहाँ पर कोई फ़ायदा नहीं होता है, इसलिए अभी आप लोग इन चीज़ों का आप लोग समझिए, ठीक है, वरना बाद में फिर पछताने के अलावा कोई भी यहाँ पर आपको मिलने वाला है नहीं यहाँ पर, ठीक है। तो आपको पता है कि आपका जो यहाँ पर Mains होगा, आपका यहाँ पर CGL Mains, ठीक है, 2023 वाले की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। तो इसके अंदर आपका यहाँ पर जो सेक्शन फर्स्ट होता है आपका, ठीक है, सेक्शन फर्स्ट होगा आपका, उसमें आपके मैथ प्लस रीजनिंग आपके होंगे यहाँ पर, ठीक है। 30 क्वेश्चन आपके आएंगे और एक क्वेश्चन जो होगा आपका वो 3 मार्क्स का आपको होने वाला है, ठीक है। तो यानी कि 90 मार्क्स की आपके यहाँ पर मैथ हो गई, यहाँ पर ये, ये तो आपकी मैथ्स हो गई, ठीक है। वैसे 30 क्वेश्चन आपके यहाँ पर जो होंगे वो किसके होंगे आपके यहाँ पर रीजनिंग के यहाँ पर, ठीक है, यानी कि 90 आपके ये हो गए, यानी कि टोटल जो आपका पहला सेक्शन ये वाला होने वाला है आपका, ठीक है, जो आपका पहला सेक्शन है, ये आपका जो सेक्शन है ये आपका 180 मार्क्स का है यहाँ पर। और ये पहला सेक्शन ऐसा है जिसमें आप लोग मैक्सिमम आप लोग स्कोर कर सकते हैं। तो आप लोग एक बात ध्यान रखना कि ये जो 180 मार्क्स है ना, इसमें से आप लोग कोशिश करना कि 170 प्लस आप लोग कोशिश करना लाने की, क्योंकि सेकंड सेक्शन थोड़ा सा यहाँ पर आप सभी समझ सकते हैं कि यहाँ पर नंबर खींचना थोड़ा सा मुश्किल होता है यहाँ पर। ऐसा भी नहीं है कि नंबर आते नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पर हम लोग कंफर्म नहीं कर सकते कि हमारे मार्क्स इतने आ जाएंगे यहाँ पर, क्योंकि सब्जेक्ट इसमें ऐसा है, एक तो आपका यहाँ पर इंग्लिश सेक्शन है आपका, दूसरा आपका यहाँ पर जीके जीएस का सेक्शन है, ठीक है। इंग्लिश के आपके यहाँ पर 45 क्वेश्चन आते हैं और जीके के यहाँ पर आपके यहाँ पर 25 क्वेश्चन आते हैं, यानी कि टोटल आपके जो यहाँ पर 70 क्वेश्चन आएंगे और एक क्वेश्चन आपका 3 मार्क्स का होने वाला है, ठीक है। तो यानी कि आपका 210 नंबर का जो आपका सेकंड आपका यहाँ पर सेक्शन होता है, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका। तो ये आपका यहाँ पर एग्जाम पैटर्न होता है। बहुत सारे स्टूडेंट इसको यहाँ पर पास भी कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसके बाद में आप लोग ध्यान रखना, इसके साथ में आपका जो यहाँ पर सेक्शन 3 होता है आपका, ठीक है, जिस पर यहाँ पर स्टूडेंट उस टाइम ध्यान नहीं देते, सोचते हैं कि पास ही तो करना है, क्वालिफाई तो करना है, हम लोग कर लेंगे यहाँ पर। लेकिन ध्यान रखना इसके कारण बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर फेल हुए थे 2022 के अंदर। तो ध्यान रखना सेक्शन थ्री के अंदर आपका जो यहाँ पर ये पेपर है, ठीक है, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी का आपका, इस पर आपको फोकस करना है। इसके आपके 20 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, और एक क्वेश्चन आपका थ्री मार्क्स का था, तो 60 मार्क्स के आपके यहाँ पर ये पेपर था। हालांकि ये पेपर जो आपका यहाँ पर ये क्वालिफाई है, इसके मार्क्स आपके यहाँ पर ऐड नहीं होंगे, ठीक है, मार्क्स ऐड नहीं होते हैं, ओनली क्वालिफाई है। लेकिन ध्यान रखना पिछली बार आपके जो जनरल की यहाँ पर जो मिनिमम से मिनिमम कट ऑफ रही थी वो यहाँ पर 18 नंबर रही थी, ठीक है, और जनरल की यहाँ पर जो सीपीटी की जो कट ऑफ रही थी आपकी वो रही थी आपके यहाँ पर 27 नंबर, ठीक है। तो यानी कि आपको तो सीपीटी पोस्ट लेके चलनी है आपको यहाँ पर, ठीक है, 27 नंबर आपको लाने हैं किसी भी हालत में 60 में से, और 60 में से 27 नंबर आप लोग कब लाओगे आप खुद ही सोचिए। जब आपने बहुत ज़्यादा अच्छे से स्टडी की होगी, बहुत डीपली आपने स्टडी की होगी, तब जाके 27 नंबर आ पाते हैं, क्योंकि वरना हवा के अंदर तो फिर कुछ नहीं होता यहाँ पर, ठीक है। क्योंकि 20 में से मान लीजिए आप लोगों ने यहाँ पर अटैम्प्ट कर दिए, 15 क्वेश्चन आप लोगों ने अटैम्प्ट कर दिए यहाँ पर, ठीक है। अब इसमें से क्या होता है कि स्टूडेंट के मार्क्स यहाँ पर गलत भी होते हैं, ठीक है। मान लीजिए आपके यहाँ पर चार क्वेश्चन गलत हो गए यहाँ पर, ठीक है, चार क्वेश्चन आप मान लीजिए आपने गलत कर दिए यहाँ पर, तो सही कितने बचे आपके ग्यारह, तो ग्यारह इंटू तीन करेंगे कितना आएंगे तैंतीस, ठीक है, और चार आप लोग माइनस कर दोगे इसमें से तो बचे कितने आपके यहाँ पर उनतीस नंबर। तो लगभग आपके यहाँ पर उनतीस नंबर आएंगे, यानी कि आप 20 में से आप लोग कम से कम 15 क्वेश्चन आपके अटेम्प्ट होने चाहिए। और नेगेटिव होते हैं, आप 10 भी करोगे तो भी एक दो क्वेश्चन नेगेटिव होंगे ही होंगे, आप लोग आप कंफर्म नहीं कर सकते यहाँ पर, ठीक है, कुछ क्वेश्चन होते ही ऐसे यहाँ पर। तो इसके लिए आपको ध्यान रखना है कि कंप्यूटर के अंदर भी आपको ध्यान रखना है कि आपको पता है कि दो तो आपके यहाँ पर शॉर्टकट की जाती हैं, ठीक है। ये चीज़ मैं आपको पहले इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपके पास अभी टाइम है, आप लोग यहाँ पर कंप्यूटर को धीरे धीरे अभी से पढ़ना चालू कर दो। अगर आप एग्जाम टाइम पे पढ़ना चालू करोगे तो फिर आप लोग बहुत पीछे रह जाओगे, फिर आपके फेल होने के चांस बढ़ जाते हैं यहाँ पर। तो ध्यान रखना इसमें आपके दो जो क्वेश्चन होते हैं यहाँ पर, यानी कि मैं अगर कहूँ कि आपके जो छः मार्क्स का यहाँ पर जो कंटेंट आपका, ठीक है, वो होती है आपके यहाँ पर शॉर्टकट की, ठीक है। और क्योंकि <laughs> मैंने भी यहाँ पर पढ़ गया था और मेरी जो की मैंने यहाँ पर खुद ने लिखी थी, जितनी भी की थी यहाँ पर आपके एम एस वर्ड से देख लो, एम एस एक्सेल से देख लो, ठीक है, और जितने भी आपके टॉपिक थे कंप्यूटर के, सारे टॉपिक से मैंने यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट शॉर्टकट कीज थी वो सारी मैंने एक जगह लिख ली थी यहाँ पर। और आप कहोगे तो वो जो शॉर्टकट कीज है मैं आपको यहाँ पर बता भी दूंगा सारी की सारी, और उससे बाहर नहीं आएगा, यानी कि दो क्वेश्चन आपके फिक्स हैं यहाँ पर, ठीक है। इस शॉर्टकट की से आपके दो क्वेश्चन देने की छः नंबर तो आपके पक्के हो गए, और छः नंबर की वैल्यू क्या होती है ये आप लोग उस स्टूडेंट से पूछना जिसने सीजीएल मेन 2022 दिया था, ठीक है। इसके अलावा आप ध्यान रखना, ये तो आपका कंप्यूटर सेक्शन हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पर टाइपिंग की। बहुत सारे स्टूडेंट हैं वो सोचते हैं कि यार टाइपिंग इसमें तो स्पीड कितनी सी चाहिए, मात्र 27 की स्पीड के आसपास आपको चाहिए होती है यहाँ पर, ठीक है, तो आराम से एग्जाम टाइम में एक महीने पर एक करेंगे तो हम लोग निकाल लेंगे। भाई 27 की स्पीड अगर मांगी है ना, तो आपको यहाँ पर कम से कम 40 से 45 की स्पीड लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ घर करने टाइपिंग में और भांज करने में बहुत अंतर होता है। एक तो अंतर होता है कि वहाँ पर जो कीबोर्ड होते हैं, ठीक है, हमें कैसा कीबोर्ड मिलेगा हमें नहीं पता होता है, ठीक है। तो आप लोग टाइपिंग अभी से चालू कर दो। और मैं तो आपसे ये कहूँगा, जब आपकी जैसे मान लीजिए आपने टाइपिंग चालू कर दी और जिसने अभी तक टाइपिंग चालू करी नहीं है, सीखी नहीं है, उसको तो कोई कंप्यूटर जो यहाँ पर जो भी आपके पास में है, ठीक है, आप कोई भी यहाँ पर कोचिंग होगी, इंस्टीट्यूट होगा, आप लोग उसको ज्वाइन कर लीजिए यहाँ पर। उससे आपको फ़ायदा क्या मिलेगा, देखो आप किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट में ज्वाइन करोगे आप लोग कंप्यूटर के लिए, तो फ़ायदा ये मिलेगा कि वहाँ पर कम से कम 15 से 20 यहाँ पर आपको कीबोर्ड में देखने को मिलेंगे आपको। और आप लोग हर प्रकार के डेली आप लोग हर कीबोर्ड पर बैठना, सारे कीबोर्ड आपको चेक करने। मैंने खुद ने यही किया था सीजन Mains में, एक महीने पहले मेरी टाइपिंग ठीक ठाक थी, लेकिन मैंने फिर भी मैंने एक महीने पहले मैंने कोचिंग ज्वाइन करी टाइपिंग के लिए, क्योंकि मैंने वहाँ पर कम से कम 15-20 कीबोर्ड थे और हर कीबोर्ड पर एक कीबोर्ड तो ऐसा था जिसमें मतलब अगर मैं उसको प्रेस करूँगा तो उसमें से खड़खड़ की आवाज़ आती थी, ठीक है। तो उस कीबोर्ड पर ही मैं यहाँ पर कम से कम 35 की स्पीड लेकर गया था और वैसे स्पीड मेरी यहाँ पर 45 प्लस तक पहुँच गई थी यहाँ पर स्पीड मेरी यहाँ पर। तो आपको भी यही करना है ताकि आपको यहाँ पर पछतावा ना हो कि यार मैंने मार्क्स मेरे अच्छे आ रहे हैं, 300 प्लस आ रहे हैं, ठीक है, मेरे 325 आ रहे हैं, 330 आ रहे हैं, मुझे इंस्पेक्टर पोस्ट मिल सकती थी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर सीपीटी के कारण या फिर कंप्यूटर टाइपिंग के कारण आपके वो पोस्ट नहीं मिल पाई। इन बातों का आप लोग ध्यान रखना, इसलिए अभी से फोकस करना है। बाकी अगर आप में से कोई विद्यार्थी नया है, ठीक है, तो उसको मैं यहाँ पर टाइपिंग की शुरुआत कैसे करनी है जीरो से हाई लेवल तक आपको, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल कुछ भी नहीं आता है, फिर भी आपको शुरुआत कैसे करनी है, तो उसके लिए मैं एक पर्सनल वीडियो बना दूंगा, आप लोग कमेंट आप लोग जरूर कर देना, ठीक है। तो ये आपके लिए एक सजेशन थी। अभी ऐसे मत सोचना कि मैंने यहाँ पर लिखा है कि अगर ऐसा नहीं करोगे तो फेल हो जाओगे, तो ये आपके लिए कोई मतलब एक तरह से बोलते हैं ना कि नेगेटिव नहीं है, आपके लिए इसको आप लोग पॉजिटिव लेके चलो कि एग्जाम होने के बाद मैं आपको नहीं बता रहा, मैं आपको पहले ही आपको बता रहा हूँ, वो भी कब बता रहा हूँ, अभी तो आपका प्री एग्जाम हुआ है आपका, ठीक है। तो आपके पास टाइम है, इन चीज़ों को आप लोग सुधार सकते हैं, क्योंकि स्टूडेंट की मेंटलिटी होती है कि हम लोग बाद में तैयारी कर लेंगे, जब आपका प्री का रिजल्ट जारी हो जाएगा उसके बाद हम लोग यहाँ पर टाइपिंग कर लेंगे, हम लोग कंप्यूटर पढ़ लेंगे, तो वो चीज़ें उस टाइम कवर नहीं हो पाती हैं। अभी से आप लोग कवर करोगे तो ही कवर हो पाएंगे आपकी, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना ताकि हर स्टूडेंट को पता लगे कि भाई कंप्यूटर और आपके टाइपिंग का कितना बड़ा रोल है यहाँ पर, ठीक है, ताकि आपको बाद में पछतावा ना हो, क्योंकि 2022 में तो पहली बार था तो इतना लोग समझ नहीं पाए, लेकिन आपको पास मौका है और आप लोग निकाल सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, जय हिंद।